नमस्ते। तो आज हम एक और रीडिंग करने वाले हैं, देखते हैं आपके पर्सन की करंट फीलिंग क्या है, वो क्या कुछ सोच रहे हैं आपको लेकर, ठीक है। तो कोशिश करते हैं जानने की। ओके, आपको करना है पूरा फोकस अपने पार्टनर के ऊपर। तो स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग, ठीक है। ओके, फ्लावर, फ्लावर क्यों आ रही है यहाँ पर? ये पर्सन आपको रेड रोज देना चाहते हैं, हम्म, ऐसा लगता है। आपकी नाराज़गी को दूर करने के लिए कुछ फूल वगैरह लेकर आ सकते हैं आपके लिए। ओके, देखो गाइस, सबसे पहले तो आपके पर्सन को ऐसा लगता है कि आप अभी बहुत नाराज़ हो, आप उनकी कोई भी बात सुनने के मूड में दिखाई नहीं दे रहे उनको। उनको ऐसा लगता है कि अगर वो जाएंगे तो मुंह की खाएंगे, मतलब आप ना उनकी बात सुनने के मूड में हो, ठीक है, ना उनको माफ़ करने के मूड में हो। ये इंसान इतना हैरान है कि वो ज़िंदगी में कभी किसी के लिए इतना तड़पा नहीं है। वो इंसान खुद हैरान है कि वो ज़िंदगी में कभी किसी के लिए रोया नहीं है, लेकिन आपके लिए इस इंसान की आंखों से आंसू झलकते हैं। और ये इंसान इस बात से बड़ा परेशान है, ऐसे कैसे हो सकता है? मतलब हो सकता है कि इंसान कभी भी किसी के लिए कभी भी इतना सीरियस नहीं था। हो सकता है कि आपसे पहले भी इस इंसान की ज़िंदगी में कोई आया था, लेकिन वो इंसान गया, इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ा। लेकिन जब आप इस इंसान की ज़िंदगी में आए हो तो इसको बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ रहा है इस बात से कि आप इस इंसान की ज़िंदगी में अब नहीं हो, ठीक है। यहाँ पर ऐसे ही लोग मुझे दिखाई दे रहे हैं कि जो बिल्कुल भी नो कॉन्टैक्ट में हो, ठीक है, ना कोई बातचीत हो रही है, ना मुलाकात हो रही है। और ये इंसान बड़ा हैरान परेशान सा है कि ऐसे कैसे हो सकता है कि वो किसी को इतना ज़्यादा मिस कर रहा है, ऐसे कैसे हो सकता है कि कोई उसके दिमाग से हटता ही नहीं है। देखो गाइस, आपके पर्सन बहुत ज़्यादा क्या बोल सकते हो उसको कि इस इंसान ने इस रिश्ते में बिल्कुल बैलेंस नहीं किया था, ठीक है। ये इंसान हमेशा भागता रहा, इस रिश्ते से भागता रहा, आपको कमिटमेंट देने से भागता रहा। लेकिन अब आपसे दूर जाकर, यहाँ पर एट नंबर बहुत खास है, एट नंबर हो सकता है कुछ कर्मा गलत हो, ऐसे भी हो सकता है, ठीक है, या कुछ लोगों के लिए आपका कार्मिक भी हो सकता है, ठीक है। तो ये इंसान हमेशा इस रिश्ते से भागता रहा, अपनी जिम्मेदारियों से भागता रहा, कमिटमेंट से भागता रहा। लेकिन अब जाके इस इंसान को ये समझ में आ चुका है कि वो नहीं भाग सकता ऐसे आपसे। वो कितना भी आपसे दूर जाने की कोशिश करे, वो आपसे कितना भी भागने की कोशिश करे, आप उस इंसान के दिमाग में चलते ही रहते हो, वो इंसान आपको नहीं भूल सकता। देखो, ये इंसान इतना ज़्यादा तड़पता है ना आपके लिए कि अब कोई सीमा नहीं है उसकी, ठीक है। हो सकता है इसने बहुत एटीट्यूड दिखाया आप, हो सकता है आपके कॉल नहीं उठाए, आपके मैसेज का कोई रिप्लाई नहीं किया इसने, अपने ही ईगो में चलता रहा, अपने शान में रहता रहा। लेकिन अब अब ऐसा वक्त आ चुका है कि इसको अपनी गलतियां बहुत ज़्यादा भारी पड़ गई हैं, ठीक है। अब ये इंसान, ऐसा वक्त इस इंसान की ज़िंदगी में आया है कि वो रो रहा है आपके लिए।
ना रातों को इसको चैन है, ना दिन को चैन है। एक तरफ तो इंसान अपने आप को बड़ा ही मतलब नवाब <laughs> क्या बोल सकते हैं उसको कि अपने आप को बड़ा नवाब समझता है कि उसके जैसा कोई नहीं है, लेकिन इस इंसान को समझ में आ चुका है कि भले उसका जैसा कोई नहीं है, लेकिन उसको प्यार करने वाले आपके जैसा कोई नहीं है, ठीक है। आपने जो प्यार इस इंसान को दिया है उसकी बराबरी कोई और नहीं कर सकता। यहाँ पर टी अक्षर बना है, यस बना है, वी बना है, डब्ल्यू बना है, यम बना है, nine number, six number, eight number, seven number और टू नंबर भी यहाँ पर बना है। Two seven twenty seven number बना है, टू एट ट्वेंटी एट, ठीक है, ओके। और गाइस लव बर्ड्स बने हैं यहाँ पर। देखो, नहीं रह सकता वो इंसान आपके बिना। या तो इस इंसान के घर में लव बर्ड्स है, या तो इंसान लव बर्ड्स की तरफ तड़प रहा है आपके बिना। नहीं रह सकता, ये जुदाई नहीं सह सकता। इतना ज़्यादा अकेलापन जो आया है इस इंसान को, तो इस इंसान को आपकी चुप्पी ने रुला दिया है। हो सकता है कि बहुत दिनों से आप दोनों की बिल्कुल बातचीत नहीं हुई है और यही यही इस इंसान को बात रुला रही है। आपकी यादों ने इस इंसान को बहुत रुलाया है और ये इंसान खुद हैरान है। इस इंसान को ऐसा भी लगता है कि आपके अंदर मैच्योरिटी नहीं है, आप इस इंसान को कभी समझते नहीं हो। देखो हुआ क्या है कि पहले ये इंसान आपको नहीं समझा और अब इसको ऐसा लगता है कि आप इस इंसान को नहीं समझते हो। देखो जब खुद पर बीत रही है तो समझ रहा है इंसान कि आप मैच्योर नहीं हो, और जब पहले आप तड़पते रहे, जब आप पहले इस इंसान को रिक्वेस्ट करते रहे, तब इस इंसान ने आपकी एक भी बात नहीं मानी। अब जब खुद पर बीत रही है तो समझ में आ रहा है, ठीक है। इसका ईगो तो अभी भी कम नहीं हुआ है, पहले भी था आज भी है, लेकिन इतना तो समझ में आ चुका है कि वो आपके बिना नहीं रह सकता। वो कितना भी ईगो दिखाए, कितना भी कुछ करे, वो ज़िंदगी में आपके अलावा आगे नहीं बढ़ सकता। वो इंसान रुका है, स्टक है। जब से आप दोनों अलग हुए हो, वो इंसान भी अपनी लाइफ में आगे नहीं बढ़ा है, वो बढ़ ही नहीं सकता। आपकी यादें, आपका प्यार उस इंसान को आगे बढ़ने नहीं दे रही है। इंसान अकेले में आपसे बातें करता है, दिल में, ठीक है, दिल में बहुत बातें करता है और इसको लगता है कि मैं इतनी ढेर सारी बातें करता हूँ उससे, और उसको गिला है कि मैं खामोश हूँ। ये इंसान बहुत ज़्यादा अपने ही मन में आपसे वार्तालाप करता है, स्पेशली जब ये अकेला होता है। ये फील करता है कि आप उनसे बात कर रहे हो, ये फील करता है कि वो भी आपसे बात कर रहा है, आप उनके करीब हो, आप उनकी बाहों में हो। बहुत कुछ विजुअलाइज इस इंसान ने आपके लिए किया है। ये इंसान जाने अनजाने में आपको मैनिफेस्ट कर रहा है, ठीक है। बहुत ज़्यादा चांसेस है कि ये इंसान लॉन्ग डिस्टेंस में है, ठीक है। कुछ लोगों के लिए रेजोनेट होगा कि लॉन्ग डिस्टेंस में है, और कुछ लोगों के साथ रेजोनेट होगा कि इमोशनली इतना डिस्टेंस आ चुका है कि इंसान बहुत ज़्यादा तड़प रहा है उस डिस्टेंस को भर के निकालने के लिए। उनका नाम वी से, यू से, के से शुरू हो सकता है, ठीक है। और यहाँ पर यस भी है, जे है, बी अक्षर भी बना है गाइस, ठीक है, और नंबर थ्री बना है। चाहे इस इंसान को कुछ भी समझे, इस इंसान के अंदर ट्रांसफॉर्मेशन तो आया है। पहले इंसान बहुत अलग था और आपके प्यार ने इस इंसान को पूरी तरह से बदल दिया है। प्यार में इतनी ताकत होती है ना गाइस, बहुत ताकत होती है, और आपके प्यार की ताकत ही है ये जो इंसान अंदर बाहर से पूरा चेंज हो चुका है, बदल चुका है। अब इसको एहसास हुआ है कि आपके ना होने पर क्या हालत होती है। इस इंसान को अपनी गलतियों का बहुत बोझ जैसा फील हो रहा है। उसको लगता है कि मैं कब कब अपनी गलतियों को स्वीकार करूंगा उसके सामने, कब उसको माफ़ी मांगूंगा, क्योंकि इसको बहुत बोझ हो रहा है, बहुत बर्डन सा फील हो रहा है उसके सीने पर, जैसे बोझ सा रखा गया है किसी ने। इस इंसान को ऐसा भी लगता है कि मैंने कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया, उसके लिए कोई भी बात कॉम्प्रोमाइज़ नहीं की, और वो अकेली या वो अकेला कॉम्प्रोमाइज़ करती रही, करता रहा, उसके बावजूद प्यार करता रहा, और मैं मैं कभी भी उसके लिए कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। तो ये दर्द जो आपका दिल इसने तोड़ दिया है, ये दर्द अब इस इंसान को सोने नहीं दे रहा है, ये दर्द इस इंसान को जीने नहीं दे रहा है। बहुत जल्द तीन महीने के अंदर या सात महीने के अंदर ये आप दोनों का रिकन्सिलेशन होता हुआ यहाँ पर दिखाई दे रहा है। नसीब का साथ भी आपको मिलेगा, ठीक है। हो सकता है इंसान बहती हुई नदी के पास रहता हो या बहती हुई नदी उसके किनारे बैठकर आप कभी गप्पे लड़ाए हो, ठीक है, या तो वो इंसान वहाँ पर आपको लेकर जाना चाहता हो जहाँ बहता हुआ पानी हो, खूबसूरत नेचर हो, वहाँ पर आप दोनों के अलावा कोई ना हो, ठीक है। ऐसी जगह पर वो आपको लेकर जाना चाहते हैं और बहुत शांति से आपसे बात करना चाहते हैं, ठीक है। रोमांटिक होना चाहते हैं, आपको छूना चाहते हैं, बाहों में भरना चाहते हैं। इस इंसान को ऐसा लगता है कि अब बहुत हो गया, अब कोई मैजिक हो जाए, जो भी नाराज़गी है उसकी बस ख़त्म हो जाए। आपके पर्सन को ऐसा भी लगता है कि ये दिल जो आपके लिए धड़कता है, आप शायद उस बात को नहीं समझ पा रहे हो। हो सकता है कि पास्ट में इस इंसान ने जो रूप अपना दिखाया है आपको, अब आप इस इंसान के ऊपर विश्वास नहीं कर पा रहे हो, और अब ये इंसान चाहता है कि आप उसके दिल की धड़कन को सुनो। ये इंसान चाहता है कि आप उसके दिल के जज्बात को जानो कि वो इंसान कितना कुछ फील करता है आपके लिए, वो इंसान कितना तड़पता है आपके लिए। इस इंसान को ऐसा लगता है कि आपने बहुत कुछ किया उस इंसान के लिए, वही इंसान कम पड़ गया है इस प्यार में, उसकी तरफ से एफर्ट कम पड़ गए हैं और अब वो कमी भर के निकालना चाहता है। ये इंसान शादी के लिए जब भी सोचता है तो एक ही चेहरा इसके नज़र आता है इसको, और वो है आपका चेहरा। इस इंसान को ऐसा लगता है कि आप अब चुप क्यों हो, आप बात क्यों नहीं करते हो। हो सकता है पास्ट में आपने बहुत ज़्यादा कॉल, बहुत मैसेज कर दिया इस इंसान को, लेकिन इसने आपके कॉल नहीं उठाया, आपके आपसे बात नहीं की, ठीक है। और अब जाके इस इंसान को ऐसा लगता है कि आप क्यों नहीं बात कर रहे हो, अब आप क्यों इग्नोर कर रहे हो, आपकी लाइफ में आगे तो नहीं बढ़ गए हो। डर बहुत है, ओवर थिंकिंग बहुत करते हैं। इस इंसान को ऐसा भी लगता है कि आपने जो इन्वेस्ट किया है तो रिटर्न आपको कुछ भी नहीं मिला है और आपको वो रिटर्न देना चाहिए। आपको वो प्यार, वो रिस्पेक्ट, वो वक्त, वो अटेंशन आपको भी देना चाहिए। बैलेंस लेकर आने के बाद सोचते हैं। इस इंसान को ऐसा लगता है कि आप उनके सोलमेट हो। इस इंसान को ऐसा लगता है कि वो जब तक आपके साथ था आपने इतनी ज़्यादा केयर की उस इंसान की, बहुत ज़्यादा केयर की, कभी भी आपने उस इंसान को ये एहसास नहीं दिलाया, ठीक है, बहुत ख्याल रखा आपने इस इंसान का। और अब वही जो प्यार इसके साथ नहीं है तो उसको बहुत तकलीफ हो रही है, दर्द हो रहा है। आपके पर्सन ना आपके साथ बहुत ज़्यादा खुश रहना चाहते हैं, बहुत खुश, ठीक है। एक प्लेफुलनेस की एनर्जी में वो आपके पास, मतलब आपकी आंखों में आंखें डाल कर बात करना चाहते हैं, खुश रहना चाहते हैं, ठीक है। उनको ऐसा लगता है काश वो दिन जल्द से जल्द आए, अब इंतज़ार नहीं होता है। कॉल मैसेज करना चाहते हैं आपके पर्सन, ऑनलाइन नज़र रख रहे हैं आपके ऊपर। इस इंसान को ऐसा भी लगता है कि आप बहुत ज़्यादा ऑनलाइन रहने लगे हो आजकल, ठीक है। शायद उन्होंने देखा हो या इनको किसी ने बताया हो। इनको डर लगता है क्यों रहते हो आप ऑनलाइन, आप उनसे तो बात नहीं करते हो, फिर ऑनलाइन क्यों रहते हो। इस डर में भी है ये आपके पर्सन। इस इंसान को ऐसा भी लगता है कि इसने अपने स्वार्थ में आकर आपके साथ नाइंसाफ़ी कर दी, अपने बारे में सोचा इस इंसान ने, और आप इस इंसान के बारे में सोचते रहे। ये इंसान सिर्फ खुद के बारे में सोचता रहा, अपने करियर के बारे में, अपने फाइनेंस के बारे में, अपनी ज़िंदगी के बारे में, अपने परिवार, अपना अपना मतलब मेरा मेरा सब कुछ करता रहा इंसान, और आप इस इंसान के बारे में सोचते रहे। तो ये तो बड़ी गलती हो गई यार। ऐसा इस इंसान को लगता है कि कोई इसके ऊपर दिल नौछार करता रहा और ये इंसान सिर्फ मेरा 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 करता रहा कि मैं ये करूँगा, मैं वो करूँगा, लेकिन उस इंसान की तरफ इसने बिल्कुल ध्यान नहीं दिया जो इस इंसान के ऊपर जान छिड़कता रहा। और अब दिल से चाहते हैं कि इस रिश्ते में एक नई शुरुआत हो, अब दिल से चाहते हैं कि इस रिश्ते का एक रीबर्थ हो, ठीक है। और कुछ लोगों के लिए आप दोनों मिरर कर रहे हो एक दूसरे को, आप भी नेगेटिव सोच रहे हो, ये इंसान भी नेगेटिव सोच रहा है। दोनों को पॉजिटिव सोचने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है जो यहाँ पर नहीं हो पा रहा है। इस इंसान की हालत कैसी हो चुकी है पता है? वो रस्सी पर लोग कैसे चलते हैं, बस वैसी हालत हो चुकी है। द्विधा परिस्थिति, क्या करे क्या ना करे, ठीक है। और जो मिरर कर रही है पर्सन आपको, तो हो सकता है कि आपकी भी द्विधा परिस्थिति हो रही है। यहाँ पर ज़रूरत है दोनों को पास्ट की एनर्जी से निकलकर अब आगे बढ़ने की, जो हो नहीं पा रहा है। इस इंसान को लगता तो है कि इस रिश्ते में आगे बढ़ना है तो पास्ट की एनर्जी से बाहर निकलना होगा। उस इंसान को ऐसा लगता है कि अगर आपने उनको माफ़ कर दिया तो आगे का रास्ता आसान हो जाएगा। अगर आपने उस इंसान को उनकी जो कुछ भी उन्होंने गलतियाँ की है, उन गलतियों के लिए अगर आप माफ़ करते हो तो ये कितना अच्छा होगा। अब देखते हैं इस डेक से क्या कुछ एनर्जी है।
सबसे पहला कार्ड ऑर्डिनरीनेस, यही एनर्जी यहाँ पर भी आई है, ठीक है, कि आपके पर्सन को लगता है कि उसने बहुत कुछ किया है मेरे लिए, मैं ही कम पड़ गया हूँ। ऑर्डिनरीनेस यहाँ पर बता रहा है कि ये पर्सन समझ पा रहा है कि आपने जो कुछ भी एफर्ट डाले हैं इस इंसान के लिए, आपने चाहे बहुत सारी कॉल कर दिए, आपने बहुत मैसेज किए, लेकिन इसने कभी रिप्लाई नहीं दिया आपको। तो समझ पा रहे वो कि यार वो तो करती थी, लेकिन मैंने ही कभी उसकी तरफ ध्यान नहीं दिया, मैं ही इस रिश्ते में बैलेंस नहीं कर पाया। एट नंबर, ठीक है, इन्फिनिटी, चुप है, आप दोनों खामोश हो, चुप हो। देखो आपके पर्सन को बहुत डल और बहुत बोरिंग सा फील हो रहा है आपके बिना, ठीक है, वो आपके बिना बिल्कुल भी खुश नहीं है, लेकिन इंसान अभी चुप है क्योंकि सोच समझ कर डिसीजन लेना चाहते हैं। अभी चुप है क्योंकि उनको रिजेक्शन का डर है, अभी चुप है क्योंकि लगता है उनको कि आप कुछ भी सुनने के मूड में नहीं हो, ठीक है। और क्या है, आपके खूबसूरत फ़ोटोज़ बहुत देखे जा रहे हैं गाइस, आपके ब्यूटीफुल फ़ोटोज़ उनके पास है। पिंक कलर के ड्रेस में हो सकता है, ग्रीन कलर के ड्रेस में हो सकता है, ठीक है, आपकी फ़ोटो है उनके पास और वो बार बार उस फ़ोटो को निहार रहे हैं। आपकी खूबसूरती का जादू उस इंसान के ऊपर इस कदर चल रहा है कि वो इंसान तड़प रहे हैं आपसे मिलने के लिए, बहुत ज़्यादा तड़प रहे हैं। और आपकी वैल्यू, आपकी अहमियत उस इंसान को समझ में आ रही है कि आपकी, अ, कितनी ज़रूरत है उस इंसान को, आपकी एक नीड, ठीक है, आप नीड बन चुके हो उस इंसान की और ये समझ में आ चुका है। एक न्यू विजन, तभी तो, तभी तो इस रिश्ते की एक न्यू बिगिनिंग वो करना चाहते हैं क्योंकि आपकी अहमियत उस इंसान को समझ में आ चुकी है। और क्या है उनकी करंट फीलिंग क्या है आपको लेकर? देखो गाइस कितने दुखी है वो, रो रहे हैं, तड़प रहे हैं, सिसक रहे हैं। उस इंसान को अपनी गलती का पूरा पूरा एहसास हो चुका है। उस इंसान को ऐसा लगता है कि क्या, क्या कर दिया है मैंने, अपने ही प्यार को मैंने खो दिया। जो इंसान मेरे ऊपर जान न्यौछावर करता था मैं आज उससे दूर हूँ, मेरी खुद की गलती की वजह से, ठीक है। नाइन नंबर कुछ खास हो सकता है आपके लिए। गोइंग विद द फ्लो, देखो मैंने क्या बोला था कि इस इंसान को डर लगता है, यहाँ पर चुप बैठे हैं वो, डर लगता है कि आप नहीं मानोगे, और यहाँ पर भी गोइंग विद द फ्लो जाने की कोशिश कर रहे हैं। उनको ऐसा लगता है कि यार वो किस मुंह से आपसे बात करेंगे, क्या बोलेंगे आपको कि उन्होंने क्यों धोखा दिया, क्या बोलेंगे आपको कि उन्होंने क्यों आपसे बात करना अचानक बंद कर दिया, क्यों वो आपसे दूर चले गए। कोई सवाल जो आप करोगे ना उसके जवाब इस इंसान के पास नहीं है, उस सवालों से भाग रहा है ये इंसान और इसलिए गोइंग विद द फ्लो जाने की कोशिश कर रहा है। ब्रेक थ्रू डेफिनेटली बहुत बुरी तरह से ब्रेकअप रहा है आप दोनों का, बहुत टेंशन हुई, बहुत ज़्यादा आपके साथ नाइंसाफ़ी हुई है इस रिश्ते में। और अब ये इंसान आपको एक तरह से आप ना नर्वस ब्रेकडाउन, ये आपकी भी हालत है, ठीक है, ये आपकी भी हालत है। तो नर्वस ब्रेकडाउन जैसी सिचुएशन में आप चले गए हो और अब आपको ब्रेक थ्रू की सिचुएशन में कैसे लेकर आए, आपके साथ कैसे न्याय करे, कैसे जस्टिस किया जाए, इसके बारे में बहुत ज़्यादा आपके पर्सन सोच रहे हैं।
ठीक है, वो इंसान अपने आप को मास्टर समझता था, वो इंसान अपने आप को सब कुछ समझता था। उसको ऐसा लगा था कि वो आपके बिना कभी भी, ठीक है, मतलब उसको कभी भी आपकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो कभी भी ज़िंदगी में पीछे मुड़कर नहीं देखेगा आपकी तरफ, वो इंसान लेट गो कर देगा अपनी ज़िंदगी में, वो अपने लाइफ में आगे बढ़ जाएगा। ये उसकी गलतफहमियाँ थी। लेकिन जब वो आपसे दूर हुआ, जब आपका प्यार बिछड़ गया, तब जाके उस इंसान को जो अकेलापन आया है, जो दर्द अब उस इंसान को हो रहा है, तो उसको समझ में आ चुका है कि आप ही तो उसकी दुनिया थे और उसने अपनी ही दुनिया को अपने से दूर कर दिया, तो वो इंसान कैसे जी पाएगा। अब देखो उस इंसान की क्या हालत है, अकेलापन। ये अकेलापन उस इंसान को बहुत सता रहा है, तड़पा रहा है, आपकी याद दिला रहा है। ये इंसान आपके बिना नहीं रह सकता, अब इस इंसान को समझ में आ चुका है। ठीक है, टैरो से देख लेते हैं क्या कुछ एनर्जी है। देखो एस ऑफ पेंटाकल्स, अब एक थर्ड ऑफर लेकर आपके पास आना चाहते हैं। उस इंसान को समझ में आ चुका है कि आप गॉड गिफ्ट हो और वो आपको ऐसे नहीं दूर जा सकते वो आपसे। ठीक है, और जब ये सब कुछ समझ में आ चुका है तो अब आपकी वैल्यू समझ में आई है, आपकी अहमियत समझ में आई है। द एम्प्रेस, आपके खूबसूरत फ़ोटोज़ बहुत देखे जा रहे हैं, आपकी ब्यूटी को बहुत निहार रहे हैं, आपकी ब्यूटी को ये पर्सन बहुत एडमायर करते हैं हमेशा ही। उनको पता है कि आप कितने ब्यूटीफुल हो, और सिर्फ बाहर की ब्यूटी नहीं तो आपकी इनर ब्यूटी भी उनको बहुत ज़्यादा पसंद है। इस इंसान को ऐसा लगता है कि अगर वो इतना बुरा व्यवहार किसी और के साथ करता तो पता नहीं वो इंसान मतलब कितना कुछ गलत बोल कर जाता उसको, लेकिन आपने चुपचाप सह लिया। आपने कभी भी इस इंसान के साथ इतने मतलब हो सकता है मनमुटाव हुए हो, लेकिन बहुत कुछ आपने कड़वी बातें इस इंसान को कभी कही नहीं। इस इंसान को ऐसा लगता है कि आप परफेक्ट हो। ये इंसान अब आपके साथ शादी के सपने देख रहा है, अपने बच्चों के नाम तक डिसाइड कर लिया है। अगर बेटा हुआ तो ये नाम रखेंगे, बेटी हुई तो ये नाम रखेंगे, इतना कुछ सोच रहे हैं, इतना कुछ इमेजिन कर रहे हैं, इतने कुछ सपने देखे जा रहे हैं और आपकी ब्यूटीफुल फोटोज़ को बहुत ज़्यादा घूर रहे हैं। ठीक है, द एम्प्रेस की एनर्जी है। पेज ऑफ वॉन्ड्स, अब आपको देखो बहुत जल्द इस इंसान की तरफ से कोई कॉल मैसेज रिसीव हो सकता है, क्योंकि वो ऑनलाइन बात करना चाहते हैं, तड़प रहे हैं आपसे बात करने के लिए। ठीक है, ये इंसान बहुत मजाकिया है, ठीक है, कॉमेडी बहुत करते होंगे, लेकिन आजकल तो मतलब चेहरे की हंसी गायब हो गई है। ये इंसान आपको वो मुस्कुराहट वापस लेकर आना चाहते हैं आपके चेहरे पर जो पहले थी। मे बी इस इंसान को समझ में आ चुका है कि इसने आपको कितना दुख दिया, ठीक है, इसने आपको किस कदर तड़पाया।
तो वो आपके चेहरे की हंसी वापस लेकर आना चाहते हैं। राशि है यहाँ पर टोरस वर्गो कैप्रिकॉन, टोरस और एरीज लियो सैजिटेरियस। इस इंसान को फिजिकल अट्रैक्शन भी बहुत ज़्यादा हो रहा है गाइस, तड़प रहे हैं और दौड़ कर भाग कर आपके पास आना चाहते हैं, आपको गले से लगाना चाहते हैं। इतना ज़्यादा फिजिकल अट्रैक्शन हो रहा है कि वो इंसान अपने आप को रोक नहीं पा रहा है, कंट्रोल नहीं कर पा रहा है। वापस एरीज लियो सैजिटेरियस, ठीक है, जितनी बार आपकी फ़ोटो देखते हो उतनी बार उस इंसान को अचानक ऐसी फीलिंग आती है कि बस अभी के अभी आप उनके बाहों में होने चाहिए। सिक्स ऑफ पेंटाकल्स की एनर्जी, इस इंसान को पता है कि उसकी तरफ से बैलेंस नहीं हुआ है और वो बैलेंस आपके पर्सन करना चाहते हैं। Six of pentacles, Taurus Virgo Capricorn. देखो ये इंसान अब आपके लिए स्टैंड लेना चाहते हैं। अगर इसने ब्लॉक करके रखा है ना आपको, तो अब ये पर्सन आपको अनब्लॉक करना चाहते हैं। और बॉटम है जस्टिस, मैंने पहले भी ये एनर्जी यहाँ पर आई है ब्रेक थ्रू, ठीक है। तो जस्टिस का कार्ड है, उसको पता है कि उसने आपके साथ बहुत नाइंसाफ़ी की है। अगर उसने आपको ब्लॉक कर दिया तो उसको लगता है कि यार मैंने उसको बेवजह ब्लॉक कर दिया, उसकी कोई गलती भी नहीं थी, मैंने उसको कभी समझा नहीं, मैंने उसके प्यार को नहीं समझा, उसको ब्लॉक कर दिया। तो ये जो इंसान आपको समझ नहीं पा रहा था, ये जो इंसान आपके साथ नाइंसाफ़ी कर रहा था, इस इंसान को समझ में आ चुका है और अब आपके साथ जस्टिस करने के बारे में इंसान सोच रहा है। सेवन ऑफ पॉइंट्स की एनर्जी क्या बता रही है? सेवन ऑफ पॉइंट्स की एनर्जी बता रही है कि इस इंसान ने कभी भी आपके लिए स्टैंड नहीं लिया, ठीक है। तो अब ये इंसान आपके लिए स्टैंड लेने के बारे में सोच रहा है। अगर इसने ब्लॉक कर दिया है तो आपको अनब्लॉक करने के बारे में सोच रहा है और आपको न्याय देने के बारे में आपका पार्टनर सोच रहा है। ये बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जी यहाँ पर आ चुके हैं गाइस, ठीक है। राशि एरीज लियो सैजिटेरियस, वापस एरीज लियो सैजिटेरियस। फायर बहुत है, हो सकता है गुस्सा बहुत है इस इंसान में, इस वजह से भी बहुत प्रॉब्लम हुए हैं और अपने गुस्से का जो भुगतान है वो अब अकेलेपन से कर रहा है, कितना अकेला पड़ चुका है, ठीक है। और six of pentacles, Taurus Virgo Capricorn, ठीक है। अब देखते हैं आपके लिए क्या गाइडेंस है। सबसे पहला है लव। यूनिवर्स आपसे कहते हैं कि आपका प्यार लौट कर आने वाला है, जो प्यार आपने दिया है वो प्यार आपको भी मिलेगा। जस्टिस होगा आपके साथ, ठीक है। आपकी डेस्टिनी में प्यार लिखा है और वो आएगा ज़रूर। अबंडेंस, जो भी आपको चाहिए, चाहे फाइनेंशियल सक्सेस हो, चाहे करियर में सक्सेस चाहते हो, जो कुछ भी आप चाहते हो उसमें बहुत ग्रोथ आने वाली, चाहे प्यार में ग्रोथ चाहते हो, ठीक है, तो ग्रोथ आने वाली है। और क्या है, भगवान आपकी झोली भर देंगे खुशियों से। बहुत चांसेस है कि आपका रियूनियन होने जा रहा है, यूनिटी, आप दोनों एक होने जा रहे हो। और भगवान कहते हैं कि खुश रहो, निगेटिव मत सोचो, पॉजिटिव सोचो और पॉजिटिव सोच के साथ आगे बढ़ो, आपका रिकन्सिलेशन होने जा रहा है। पैशन, अपने पैशन को फॉलो करने के लिए आपको कहा जा रहा है। जो भी आपका पैशन है, किसी का संगीत हो सकता है, कुछ भी, जो भी आप पसंद करते हो, आपको उसको फॉलो करना है और आप उसी में सक्सेसफुल होने वाले हो।
सेल्फ बिलीफ, अपने आप के ऊपर विश्वास रखो। मे बी आप में बहुत विजडम है, आप में बहुत टैलेंट है, पैशन जो यहाँ पर आया है बता रहा है कि आप में बहुत टैलेंट है, लेकिन आप खुद पर विश्वास नहीं रखते हो। और यहाँ पर ट्रांसफॉर्मेशन है, आपकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा ट्रांसफॉर्मेशन आने जा रहा है और आपको रेडी रहना है पॉजिटिव सोच के साथ आगे बढ़ने के लिए, ठीक है। खुद के ऊपर विश्वास करो, ये बहुत बड़ी गाइडेंस आपको दी जा रही है। ओके, आई होप आपको रीडिंग पसंद आई हो। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।